नमस्कार बहुत स्वागत है आपका कार्तिक महा के सुक्ल पक्ष की एकादसी को भगवान सरी हरी विष्णू योग निद्रा से जाकते हैं और जिसके बाद चार महा से रुके वे सभी मांगली कारे भी सुरू हो जाते हैं भगवान बिश्णु आसार सुक्ल एकादसी को चार माह के लिए योग नित्रा में जाते हैं और देव जागरन यानि देवोत्थान एकादसी के दिन वो जगते हैं कहते हैं इससे मोक्ष की प्राफ्थ होती है अगर आप इस एकादसी का बरत रखते हैं इस बार देवोत्थान एकादसी बहुत खास समय में आई है मूर्त में आई है चुकि देवोत्थान एकादसी वाले दिन निरजल बरत या फिर केबल लिक्विड यानि की जैसे सर्वत है जूस है चाय है ये पीकर अगर आप रहते हैं उपास करते हैं तो ज्यादा अच्छा लेकिन अगर आप नहीं कर पारें ऐसे तो फल खाकर रह सकते हैं एक बेला सातिक आहार लेकर भी आप कर सकते हैं तो भगवान बिश्णु अपने इस्ट देव की उपाशना करे और तामसिक आहार तो बिलकुल भी ना खाएं जैसे प्याज, लहसन, मांस, मदीरा, बासी खा गन्ये का मंडब बनाकर बीच में चौंक बना लें और चौंक के मद्य में भगवान बिश्णु का चित्रे अमूर्ति रखें और साथ ही भगवान के चरंचिन भी बनाएं और इसको बाद में रात में ढग दिया जाता है और सुबह उठाया जाता है उठो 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 वास जानकारी के लिए जब भी किसी से आप पैसे लेते हैं तो पैसे पांचों उंगली से पकड़ कर लीजिए तो बरकत बनी रहेगी क्योंकि सभी नो के नो ग्रह का साथ आपको मिलेगा उस धन को बढ़ाने में बरकत देने में कोई भी विवेक्ति आपको दो उंगली से पकड़ कर पैसे देता है तो वो पैसे आपको बरकत नहीं देगा इसलिए कोसिस करें जिन से आप पैसे ले रहे हैं वो भी सभी उंगली से पकड़ के ही आपको पैसे दे और आप भी सभी पांचों उंगली पकड़ कर ही पैसे लीजिए तो यह तो थी simple सा प्रियोग दूसरा आप कोसिस करें कि जैसे कि सिक्का कोईन जो होता है न वो जब भी आप किसी को कोई नेग देते हैं तो 11, 21 ऐसे दें सिर्फ 10 दे दिए 20 दे दिए 50 दे दिए ऐसे मत दीजिए और कभी कभी क्या होता है एक का सिक्का नहीं है तो आप दो क ठिए प्रियोग बताते हैं कि बह自己 बार क्या होता है आपका पर्स कभी कभी खाली हो जाता है अपको लगता है धन कम पड़ गया एक सिक्क्ऐ लत अब इस सिक्के के साथ आपको एक लॉंग चाहिए और एक लाल रण का कपड़ा अब इसको माल लक्षमी के सामने कपड़े पर लॉंग और सिक्का रखकर रखते हैं यह प्रियोग आप किसी भी अमवस्या के दिन पुर्णिमा के दिन खड़ सकते हैं रखने के बाद इसको आप आप चाहें तो लक्षमी की का मंद्जब कर सकते हैं फिर इसको बांध कर धन के अस्थान पर या परस में रख लें बरकत के पर आप अपने नाम का पहला अक्षर लिखें सिंदूर से भी लिख सकते हैं लाल रंग के पेंट से नेल पॉलिस तो आपके घर में होगा उससे भी लिख सकते हैं अपने नाम का पहला अक्षर अब हिंदी में इंगलीस में आप किसी भी भासा के लोग हैं अपने भासा क जो लखा है आपने और रात भर चंद्रमा की छाया में रहने दे फिर अगले दिन सुभाइस को उठा कर अपने पर्स में रखने जब तक ये सिक्का आपके पास है आप देखिएगा धन आता रहेगा कई बार कर्ज बहुत परिसान करता है तब एक छोटा सा काम करें एक बार उल्टावार लें या तीन बार और कहीं भी पीपल के नीचे रख दें बिना पीछे मुरे घर आजाएं आपका कर्ज बड़ा से बड़ा कर्ज उतर जाएगा अगर धन की मुश्किल ज्यादा परिसान करें तब आप एक छोटा सा काम कीजिएगा आपके घर में सिक्का रख दें और अगले दिन पानी को आप पौधे में डाल दें इस कलस को आप सुरक्षित रख लें सिक्का को उठाकर अलग से रख दें अगले दिन इसको फिफिर से करें यानि कि जैसे कि आपने आज किया तो कल भी करें यह प्रियोग लगातार पांस दिन साभद के दन का दन पे रकडीज आख लिए और अबने जाहते हैं कि धाने घ्र में हो तब सबसे अब अपने घर में एक मिठी के बरतन में मिठी करश में और हीह गाल ऑप ढड़ा जा आवर में डीपका और घाल दुर्ण ऑस writes । सिक्का को चाबल से कभर कर दें, मिट्टी के दिपक्वियाद के नया दिपक लीजेगा और इसको लाल रंग के कपड़े से बांध कर अपने घर के उत्तर पस्चिम दिसा में रख दें, संभाल कर, धन बढ़ता चला जाएगा, धन की कमी ही नहीं होगी मा लक्ष्मी को परसंद करने के लिए एक छोटा सा काम कीजिए, आप अपके घर में अगर चांदी का प्लेट है तो अच्छी बात, नहीं तो आप एक प्लेट ले लें और इसमें एक सिक्का रखें, और इसके उपर चाबल के कुछ दाने रखें, और इस बरतन को आप अपने घर के पुजा स्थान पे रखें, यानि कि प्लेट के ऊपर आपको सिक्का रखना है, चाबल के कुछ दाने रखना है, और कुम-कुम से पुजा वेगरा करें, और इसी प्लेट में जब भी आपको कुछ खास काम के लिए जाना हो, तो उस प्लेट में से चाबल के दाने एक मुठी सवा मुठी ले ले थोड़ा सा काला तिल इसको बांधे काले कपड़े में और अपने उपर से तीन बार या पांच बार उतार ले और ले जाकर कहीं भी पीपल के नीचे रख दे सनी समंधी जो भी दोस होगा वो समाप्त हो जाएगा तो ये किसमत बदलने वाले ट गैस दिन बना है और जब भी अमोस्यतिति हो या बुद्वार का दिन हो उस दिन एक चोटा सा काम कीजिए आप जब गणेज जी की पूजा करते हैं तो एक सिक्का और एक सुपारी गणेज जी को और पित कर दें और जब भी किसी खास काम से जाएए तो जो सुपारी है सिक तब ऐसे में आप कलस वाला उपाई कीजिएगा जो हमने कहा कि मिट्टी के कलस में आप स्वस्तिक बनाईए और एक सिक्का रख दीजिएगा धन की बरकत होती है उससे हमेशा ही रखे रहें तो वो भी और अच्छा रहेगा वैसे पूजा अस्थान पर आप चावल और दुर पूजा करने के बाद दक्षिना की रूप में कुछ सिक्के का भेट करते हैं तो ऐसा करने से भी सिपजी की किरपा से जीवन में धनकी कमी नहीं होती और साम के वक्त जब आप दिया जलाते हैं तब दीपक में सिक्का डाल कर ही जलाएं और यह सिक्का रूज आप तब ऐसे में आप क्या करेंगे एक लाल रंग का कपड़ा में आप एक सिक्का बांद कर अपने धन के अस्थान पर रख दें और इस सिक्के को कभी खर्च मत कीजिएगा और हमेशा ही सनी वार के दिन आप गरीबों को खाने पीने की वस्तु का भी दान कर सकते हैं किसी भी अमवस्य को भी कर सकते हैं अगर भाग साथ ना दे तो अपने पर्स में एक मोर पंक और एक सिक्का हमेशा रखिए भूला भुआ भाग भटका हुआ भाग भी आपके पास मनुकाम्ना ओ तो रात में देवथा निकाजसी की साम तूल्शी की मिठी में एक लोंग अपनी मनुकाम्ना कहकर गार दें अत्ति्सीघ्र आपके मनुकाम्ना पूड़न होiyorsun इस दिन सिक्के का एक छोटा सा प्रियोग किया जाता है अगर आपकी कोई कीमती वस्तु खो गई है तो एक साधा या कोई भी कलर का रुमाल ले लें उसमें बीच में एक सिक्का रखें अब चारो कोना रुमाल का एक दूसरे से बांद दें और फिर इसको आप भगवान के प पुजास्तान पे रहने दें एक मेने के बाद इस सिक्के को उठा कर समाल के रखिए और धनियों को गमले में बो दीजिए देखिएगा कैसे किसमत साथ देता है लेकिन अगर बुरे सपने आते हों टेंसन ज्याता है तब रात में सोने के पहले आप एक सिक्का और एक तुल झाल